पारशिवनी शहर और ग्रामीण क्षेत्र में गुरुवार की सुबह भारी बारिश की वजह से कारंभार दिगलवाड़ी बाढ़ की चपेट में आने से पूर्व परिस्थिति निर्माण हो गई है, जिसकी दिगलवाड़ी का पुलिया पानी के नीचे आने से दोनों ओर के वाहनों को जहां की वहां रुकना पड़ा। अब यातायात पूरी तरह से बंद हो गई थी, जबकि करम बड़गांव में बड़े पैमाने पर पानी आने से वहां बाढ़ जैसी परिस्थिति निर्माण हो गई थी। पेडरी ग्राम में भारी बारिश की वजह से आठ मकान धराशायी हो गए। वहीं करमभाड़ ग्राम में एक मकान धराशायी होने की घटना हुई है। दिगल वाली पुलिया पूरी तरह पानी के नीचे आने से यातायात पूरी तरह से बंद हुआ था। गांव के चारों ओर पानी ही पानी नजर आ रहा था, जिससे दिगलवाड़ी ग्राम का संपर्क टूट गया था। तहसीलदार प्रशांत सांगड़े, पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवणे, जिला परिषद सदस्य अर्चना भोयर बाढ़ आए गांव का दौरा कर मदद कार्य करने का कार्य किया, जहां प्रशासन की ओर से किसी प्रकार की हानि न हो इसलिए बड़े पैमाने पर मदद कार्य के लिए एक टीम बनाई गई। वहीं आला अधिकारी परिस्थिति पर नजर बनाए रखे हुए हैं। इसी तरह बारिश का कहर जारी रहा तो आने वाले दिनों में बड़ी तबाही का अंदेशा जताया जा रहा है। पारशिवनी तहसील सीमा के भीतर अब तक 500 हेक्टेयर खेती का नुकसान होने का अंदेशा है। कृषि विभाग की ओर से जताया जा रहा है कि करमभाड़ दिगलवाड़ी परिसर में यहां के किसानों की खेती पूरी तरह से बर्बाद हुई है, जिसकी वजह से किसानों को भारी नुकसान सहना पड़ा है। किसानों की ओर से मांग की जा रही है प्रशासन ने जल्द से जल्द सर्वे कर किसानों को मुआवजा दिया जाए। इस तरह की मांग किसान कर रहे हैं। जबकि पिछले साल भारी बारिश और ओले गिरने से किसानों का भारी नुकसान हुआ था, पर अब तक उन्हें नुकसान भरपाई नहीं मिली है। तत्कालीन nagpur जिले के पालक मंत्री, तत्कालीन मंत्री सुनील केदार, स्थानीय विधायक आशीष जायसवाल, जिला अधिकारी nagpur, इन सभी ने इस क्षेत्र का दौरा किया और हुए नुकसान का जायजा भी लिया। वहीं किसानों को आश्वस्त किया कि तत्काल मदद देने का आश्वासन दिया गया था। अभी तक किसानों को इस आपदा में हुए नुकसान की भरपाई नहीं दी गई है। इस तरह की बातें किसानों की ओर से कही जा रही है। आज हुई बारिश की वजह से भारी नुकसान होने के बावजूद प्रशासन मदद का आश्वासन जरूर दे रहा है, पर प्रशासन की ओर से इस आश्वासन को निभाया जाएगा कि नहीं, यह भी समय बताएगा। BCN news के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे।